हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। अगर किचन का काम को आसान करना हो ना तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। इसमें बहुत ही प्यारे प्यारे और छोटे छोटे kitchen tips हैं जो आपको डेली यूज़ में बहुत काम आने वाले हैं। बहुत ही सिंपल सी है और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें पता भी होगा और जिन्हें नहीं पता है उनके लिए खास ये वीडियो है। तो वीडियो को पूरा देखिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। तो सबसे पहला है हमारा पपीता को लेकर। तो हम पपीता खरीदने जाते हैं ना, तो इस बात का ध्यान रखें, आप जब भी पपीता खरीदने जाएं तो सबसे पहला कि आप ये देखिए पपीता दिख रहा है ऊपर से ग्रीन और थोड़ा सा येलो, लेकिन ये पका नहीं है। मेन पार्ट होता है इसके ऊपर वाला भाग, जो ऊपर का भाग होता है ना, देखिए अभी भी ग्रीन दिख रहा है, इसका मतलब कि पपीता पूरा पका नहीं है। अगर वो पूरा सूखा दिखता है, ड्राई दिखता है, जैसे सूखी लकड़ी होती है ना, उस तरीके का अगर ये ऊपर का पार्ट दिखता है तो इसका मतलब आपका पपीता बहुत पका हुआ है, मतलब बहुत मीठा निकलेगा और बहुत अच्छा पपीता होगा आपका। और नेक्स्ट है कि आप जब पपीते के ऊपर इस तरीके से फिंगर को टैप करेंगे ना तो उसमें हॉलो साउंड होगा। हॉलो साउंड मतलब जैसे हम खाली डब्बे के ऊपर नॉक करते हैं तो टक टक सी आवाज़ आती है ना, अगर वैसा साउंड होता है तो इसका मतलब आपका पपीता बहुत अच्छा है, पका हुआ है, आप उसे काट के खा सकते हैं या फिर दुकान से आप उसे ख़रीद सकते हैं। तो चलिए मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कि ये पपीता हमारा कितना पका हुआ है। आप देख सकते हैं ये पपीता अभी भी इधर से हरा हरा दिख रहा है, इसका मतलब ये पका हुआ है। और ये पपीता दो दिन पहले ही मेरे घर आया हुआ है, लेकिन अभी तक पका नहीं। अगर पकाना भी है तो उसका ट्रिक भी मैं आपको बताऊँगी नेक्स्ट वीडियो में, कैसे आप घर पे उसे रख के पका सकते हैं। तो देखिए पपीता कट करने के बाद जो अंदर का रेड भाग दिख रहा है ना, ये पपीता पका हुआ है, और जो साइड वाले हैं ना येलो जो दिख रहा है वो पका हुआ नहीं है। तो फिर भी आप इसे खा सकते हैं, लेकिन ज़्यादा मीठा लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो चलिए मैं आपको कट करके और इसकी स्किन निकाल के दिखाती हूँ। तो देखिए पपीता तो है पका हुआ, लेकिन पूरा पका हुआ नहीं है। तो इन सब छोटी छोटी बातों को ध्यान रख के आप पपीता खरीदिए। नेक्स्ट है हमारा नींबू को लेकर। अभी गर्मियाँ स्टार्ट हो गई तो नींबू बहुत ही यूज होता है हर चीज़ में। हम शिकंजी, नींबू पानी बनाने में या फिर कोई भी ड्रिंक बनाते हैं तो नींबू यूज़ करते हैं। तो नींबू को कैसे लॉन्ग टाइम तक आ, सही रखें कि वो सूखे नहीं, तो वहाँ पर आप क्या करें, नींबू के ऊपर ना थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लगा लें। सरसों तेल भी लगा सकते हैं, मैंने यहाँ पर रिफाइंड तेल लिया है। इसे नींबू के ऊपर हमें थोड़ा थोड़ा ही लगाना है, ज़्यादा नहीं लगाना है। और इस तरीके का फ्रिज में रखने वाला ट्रे आती है जो आसानी से आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, ग्रोसरी शॉप पर भी मिल जाएगा, बाहर दुकानों पर भी ये मिलने लगे हैं। और इसमें हमें एक टिश्यू पेपर इस तरीके से बिछा लेना है और इसके ऊपर हम वापस टिश्यू पेपर रख देंगे और इसे आप फ्रिज में देखिए इस तरीके से अब जो शीशा होता है ना उसके ऊपर हैंग कर दीजिए, आराम से लटका रहेगा और फ्रिज में लंबे टाइम तक आपका नींबू सुरक्षित रहेगा।
और नींबू सूखेंगे नहीं। नेक्स्ट है हमारा इस तरीके का, जब हम खाना बनाते हैं ना तो कोई भी दूध हो या फिर दाल का पानी हो तो पानी नीचे निकल जाता है। तो अब जब भी कुकिंग करें तो नीचे इस तरीके का प्लेट लगा दे या फिर कोई बड़ी थाली लगा दे कि जो एक्स्ट्रा पानी हो ना वो इसी में गिरे और आपका स्लैब गंदा भी ना हो। बहुत छोटा है लेकिन बहुत काम का है। चलिए हम नेक्स्ट एक मसाला बना के तैयार करते हैं जिसे आप रायता में खा सकते हैं। यहाँ पर मैंने जीरा लिया है और ये मैंने आधी कटोरी लिया, छोटी कटोरी से। यहाँ पर मसाले आपको जितनी बनानी हो उतनी क्वांटिटी में ले सकते हैं। अब हमें क्या करना है, जीरे को भून लेना है। जीरे को हमें हल्का, जैसे हम रायता बनाने के लिए जीरे को भूनते हैं ना दही बड़े वगैरह में डालने के लिए, उसी तरीके से हमें जीरे को भून लेना है। और जीरे को भूनते टाइम फ्लेम को लो रखें, ज़्यादा तेज़ ना करें और अच्छा सा खुशबू आने तक हमें इसे भून लेना है। जब ये भून जाए उसके बाद इसमें हम डाल देंगे सूखी लाल मिर्ची। तो मैंने यहाँ पर आठ से नौ सूखी लाल मिर्च ली है और ये कम तीखा है तो इसलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा लिया है। अगर आपको ज़्यादा तीखा हो मिर्ची तो आप थोड़ा कम लीजिए इतने से जीरे में। अब इसे अच्छी तरीके से भून के ठंडा होने के बाद इसे हम अच्छा से एक पाउडर बना के तैयार कर लेंगे। और ये देखिए हमारा पाउडर तैयार हो गया। अब इसे दही बड़े में डाल के खाइए, रायता में डाल के खाइए या फिर छाछ बनाए उसमें इंजॉय करें। बहुत ही टेस्टी लगता है, किसी भी चीज़ में आप इसे यूज कर सकते हैं, दही में भी डाल के खा सकते हैं। तो बहुत सिंपल से ट्रिक है लेकिन बहुत काम का है। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। चलिए नेक्स्ट हम पकौड़े बना, तो आज हम पकौड़े बैंगन के बनाएंगे। तो चलिए इसे मैं कट कर लेती हूँ और इसे देखिए ये सड़ा हुआ है तो जो ख़राब पार्ट है वो निकाल देंगे। और निकालने कट करने के बाद आप इसे एक बार धो ले ज़रूर। कोई भी वेजिटेबल कट करते वक्त अगर सड़ा हुआ निकलता है तो चाकू और सब्जी को एक बार धो ले ज़रूर। अब इसे हमें पतला पतला स्लाइस में कट कर लेने हैं और मैं यहाँ पर ना दो तरीके से आपको कट करके बता रही हूँ। ये तो मैंने पतले पतले लंबे लंबे कट कर लिए हैं और दूसरा तरीका है कि इस तरीके से आप मोटे मोटे पीसेस में डाइस में कट कर ले। तो यहाँ पर मैंने डाइस में भी कट कर लिए, पतले पतले स्लाइस में भी कट कर लिए। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर लेना है पकौड़े बनाने वाला बेसन का घोल। तो मैंने बेसन में हल्दी, धनिया, मिर्ची, थोड़ा सा चावल का आटा डाल के घोल बना लिया है। अब इस तरीके से हमें बैंगन को बेसन में डिप करके गरम तेल में छोड़ देना है और इसे अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेना है। और ये पकौड़े बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, ऊपर से कुरकुरे होते हैं और अंदर से एकदम नरम होते हैं। जब भी आपको चाय के साथ खाने का, चटपटा कुछ खाने का मन हो तो इस तरीके से बैंगनी बना के देखिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इसे चटनी के साथ एंजॉय करें या फिर चाय के साथ खाएं। कभी आपने बनाई है बैंगनी इस तरीके की, नहीं बनाई तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और ये छोटा सा अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट है हमारा, आज हम घर पे ही बनाते हैं कस्टर्ड पाउडर। तो कस्टर्ड पाउडर बनाने के लिए मिल्क पाउडर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने जो छोटे पैकेट होते हैं ना, ये देखिए ये वाले मैंने दो पैकेट लिए और ये आधा कप मिल्क पाउडर है।
मैंने अमूल का लिया है, आप कोई भी ले सकते हैं। और मेजरमेंट हम एक ही कप से करेंगे, आप कटोरी से भी कर सकते हैं। जितनी आप मैं मिल्क पाउडर लेते हैं उतना ही हमें चीनी लेना है और उतना ही हमें कॉर्नफ्लोर लेना है। और इसमें फ्लेवर के लिए वैनिला पाउडर डाल रही हूँ मैं। अगर आपके पास वैनिला पाउडर नहीं है तो आप वैनिला एसेंस डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर आधी छोटी चम्मच वैनिला पाउडर लिया। अब कलर के लिए हम लेंगे येलो फूड कलर। लिक्विड है, आपके पास सूखा है तो सूखा भी लीजिए, अगर जेल कलर है तो वो भी ले सकते हैं। बस यहाँ पर कस्टर्ड पाउडर बनाते टाइम इस बात का ध्यान रखें कि आप चीनी, मिल्क पाउडर और जो कॉर्नफ्लोर है उसका मेजरमेंट एक ही कप से करें और इसे अच्छी तरीके से पीस लेंगे। और पीसने के बाद आप चाहें तो इसे छान सकते हैं, अगर अच्छी तरीके से नहीं पाउडर हुए तो इसे छान लीजिए। और छानने के बाद किसी भी एयर टाइट डब्बे में बंद करके आप इसे फ्रिज में स्टोर कीजिए, सालों साल तक ये ख़राब नहीं होगा। चलिए इसे मैं कस्टर्ड बना के भी दिखाती हूँ। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ठंडा दूध लिया है, इसे अच्छी तरीके से हम दूध में घोल लेना है ताकि हम इसे गर्म दूध में डालें तो गांठें ना हो, इस बात का ध्यान रखें। और अब इसे हम गर्म दूध में डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे दूध गर्म करने के लिए रख दिया था, चीनी डाल के, और इसे हमें डाल के अच्छी तरीके से चलाते रहना है। जब तक इसमें बॉयल ना आए तब तक हमें इसे चला लेना है, नहीं तो नीचे तले में बैठ लग जाएगा, जल जाएगा कस्टर्ड। और दो से तीन उबाल आने से पाँच से छः मिनट तक हमें अच्छी तरीके से पका लेना है। पकाने के बाद इसे ठंडा कर लीजिए और इसमें मनचाहा फ्रूट डाल के इसे इंजॉय कीजिए। बहुत ही सिंपल है, मिनटों में हम घर पे कस्टर्ड पाउडर बना के तैयार कर सकते हैं और इसे टेस्टी टेस्टी फूड भी बना सकते हैं। आप इसे आइसक्रीम बना सकते हैं, बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी बना सकते हैं। तो चलिए हम ऑयल फ्री चिप्स बनाते हैं। चिप्स के जितने सारे फ्राइम्स होते हैं ना, जो हम आज तेल में फ्राई करते हैं, तो वो आज हम बनाएंगे नमक के साथ। तो चलिए मैंने यहाँ पे नमक लिया है और जो डेली यूज में नमक यूज करते हैं मैंने वही वाला लिया है और कढ़ाई में डाल दिया इसे। और इसे हमें अच्छा सा गर्म कर लेना है, मतलब जैसे होता है ना ओवर हीट, मतलब उतना हमें अच्छे से हीट कर लेना। उसके बाद आप इसको, इसमें मैं डाल रही हूँ आलू के चिप्स और इसे मैं सेक के दिखा रही हूँ। देखिए आलू के चिप्स भी बिना तेल के फ्राई हो सकते हैं और ये काफ़ी मतलब जो तेल वाले बनाते हैं ना तो उसी के जैसा लगता है, कोई फ्लेवर में अलग नहीं होता है कि जैसे हमने ऑयल में फ्राई किया है तो उसका टेस्ट अलग है या फिर घर पे ये जो हमने नमक में फ्राई किया है वो अलग है। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो चलिए मैंने आलू का चिप्स फ्राई कर लिया। अब मैं इसमें साबूदाना वाले भी फ्राई करके आपको दिखा देती हूँ। इसे भी मैं डाल के आपको तल के दिखाती हूँ। और जब आप नमक में सेकते हैं ना तो इस बात का ध्यान रखें कि जो आप फ्राइम्स तल रहे हैं, जो भी आप इसमें सेक रहे हैं ना, उसे ना आप नमक के नमक की क्वांटिटी ज़्यादा होना चाहिए और जो आपके पापड़ हैं, चिप्स है, वो कम होने चाहिए। और इसे डालने के बाद आप इसे ढक ढक के इसमें चलाते हुए ही आप सेके तो अच्छा सीखेगा। ये देखिए मैंने यहाँ पे आलू के बनाए थे पापड़, वो भी अच्छी तरीके से फ्राई हो गए हैं, इसमें सीख चुके हैं। और ये मैं ढेर सारे आलू के चिप्स बनाए थे तो मैंने वो भी इसमें सेक के रख लेती हूँ। एक बार मैंने कढ़ाई चढ़ाया है तो चलिए एक बार में फ्राई कर लेते हैं। और ये देखिए हार्ट शेप वाले बाज़ार के हैं, ये भी मैं आपको इसमें सेक के दिखाऊंगी। ये भी काफ़ी।
तो देखिए ये भी फूलने लगा है। जैसे हम इसको नमक के ऊपर दबाएंगे ना, ये देखिए किस तरीके से मैं आपको पास से दिखा रही हूँ किस तरीके से ये फूल रहे अपने शेप से। तो देखिए ये फ्राई हो चुका है। बस इस बात का ध्यान रखें नमक को ठंडा ना होने दें और लगातार चलाते हुए आप इसे इसमें सेकें। और देखिए मेरे पास ये नली थी तो ये भी मैं आपको इसमें सेक के दिखा देती हूँ। मैंने इसमें चिप्स फ्राई किया और आलू के चिप्स जो घर पे बनाते हैं वो मैंने इसमें सेक के दिखाया आपको। आलू के पापड़ सेक के दिखाए और जो बाज़ार के साबूदाना के चिप्स थे वो भी मैंने फ्राई करके दिखाए। ये फ्राइम्स भी मैंने आपको फ्राई करके दिखाए। तो सब तरीके के मैंने इसमें फ्राई करके दिखाया। नमक में आप इसे बना के स्टोर करके रख सकते हैं। और ये देखिए काफ़ी कुरकुरे बने, आसानी से टूट जा रहा है। ऐसा नहीं कि हम जो तेल में फ्राई करते हैं वही टेस्टी होते हैं, ये भी काफ़ी टेस्टी होते हैं। जो जिन्हें तेल नहीं खाना पसंद वो इस तरीके से आप नमक में फ्राई करके खा सकते हैं। और ये नमक को आप फेंके नहीं, छान कर किसी भी एयर टाइट डब्बे में बंद करके दोबारा यूज कर सकते हैं। तो आज की कौन सी टिप आपको अच्छी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करने से बिल्कुल ना घबराएं। मैं आपसे फिर मिलूंगी। Bye bye.